Hello everyone and welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने वोकल्स में से background noise को रिमूव कर सकते हो। सो, ये जो टॉपिक है, अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे सो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। बहुत ही सिंपल ट्रिक है, बहुत ही सिंपल मेथड है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा कैच है जो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। इनफैक्ट जो ये वाला टॉपिक है ये मैं कवर कर चुका हूँ दो साल पहले, बट वो वीडियो आज के टाइम में डिलीट हो चुकी है। सो मैंने उसमें बताया था कि कैसे आप background noise को रिमूव करोगे FL Studio में, बट आज इस वीडियो में थोड़ा सा हम इन डेप्थ जाएंगे, क्या एग्जैक्टली रिमूव कर रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगा। सो, अगर इंटरेस्टेड हो सो वीडियो को पूरा देखना एंड अभी के अभी कर दो इस वीडियो को लाइक, और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो कर दो सब्सक्राइब। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे मेरी शेव ज़्यादा हो गई है, सो मैं पहले जाऊँगा शेव करने, then उसके बाद आऊँगा यहाँ पे और वीडियो को करूँगा कंटिन्यू। सो गाइस, मैंने कर लिया है शेव, जैसा कि आप देख सकते हो। अब मैं कैसा लग रहा हूँ?
सेक्सी लग रहा था।
एनीवेज, सो अब स्टार्ट करते हैं। सो ये आप देख सकते हो यहाँ पे एक ये प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट नहीं है बेसिकली हमने वोकल्स रिकॉर्ड करे थे। एंड जैसा कि आप अभी देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं इसको जूम करता हूँ सो आप देख सकते हो यहाँ पे ज़्यादा नॉइस है ही नहीं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। सो अब क्या करते हैं, फिर भी हम इसको देखेंगे कि क्या इसमें अनवांटेड कुछ फ्रिक्वेंसीज हैं या नहीं है। सो यहाँ से हम इस क्लिप पे आएंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो टॉप कॉर्नर पे आपको करना है क्लिक, then उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है एडिट सैम्पल। सो यहाँ पे ये एडिशन में आ जाएगा। सो एक बारी सुनते हैं।
जिंदगी ने की है कैसी।
सो ये अभी प्लेलिस्ट पे प्ले हो रहा था। सो यहाँ पे अभी आप सुन सकते हो ज़्यादा नॉइस नहीं है, लेकिन अब हम क्या करते हैं, एडिसन में इसको करते हैं जूम एंड ये सेक्शन लेते हैं जहाँ पे एग्जैक्टली नॉइस है। अब इसको मैं करूँगा यहाँ से लूप। सो यहाँ पे अब क्या है, जो नॉइस है और साथ में थोड़ा सा ऐसी जो नॉइस होती है सांस ले लेने की, थोड़ी सी वो नॉइस यहाँ पे आई है। लेकिन नॉइस को और भी अच्छे से सुनने के लिए हमें क्या करना है, इसको मैं कर दूंगा लूप। सो ये आपका चले जा रहा है। अब हम क्या करेंगे, ये जो एडिसन है ये है हमारा मास्टर चैनल पे, जैसा कि आप देख सकते हो। सो यहाँ पे अब मैं ऐड करूंगा स्पैन, जो कि वैसे मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। सो यहाँ से लेके आते हैं स्पैन को। सो आप देख सकते हो यहाँ पे कोई फ्रिक्वेंसी अभी नहीं है, लेकिन अगर हम स्पैन से पहले यहाँ पे एक फ्रूटी बैलेंस ऐड कर देते हैं और स्पैन को अब ओपन करते हैं, अब थोड़ा सा इसका वॉल्यूम इंक्रीज करते हैं।
सो आप देख सकते हो स्पैन पे यहाँ पे थोड़ा सा नीचे थर्टी हर्ट्ज पे एंड यहाँ पे अराउंड टू के के अराउंड थोड़ा सा आपको नॉइस का लेवल आ रहा है, कुछ साउंड आ रही है। मैं एक बार यहाँ पे फ्रूटी पैरामेट्रिक ई क्यू टू भी ऐड कर देता हूँ। सो ये रहा Fruity parametric E Q two and यहाँ पे ये रहा स्पैन। सो आप देख सकते हो फ्रूटी पैरामेट्रिक ई क्यू टू हमें ज़्यादा अच्छे से दिखा रहा है कि क्या फ्रीक्वेंसीज अनवांटेड है। सो बेसिकली ये जो है ये background noise है, ये आपको रिमूव करनी है। अब मैं यहाँ से फ्रूटी बैलेंस को करता हूँ डिसेबल। सो अभी भी आप देख सकते हो अभी भी फ्रीक्वेंसीज वो है। सो अगर आप इन फ्रीक्वेंसीज को क्लीन कर सकते हो सो आपको करनी चाहिए। ये मत सोचना कि इतने से क्या फ़र्क पड़ता है, because इतने से ही आगे चल के आपके सॉन्ग में, आपके ट्रैक में फ़र्क बहुत ज़्यादा पड़ सकता है। सो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसको कर देते हैं क्लोज। एडिसन आया ये हमारा फ्रूटी बैलेंस, यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ, रिमूव कर देता हूँ, वैसे ये डिसेबल ही था। इसको करते हैं स्टॉप। सो बेसिकली अब हमें देखना है कि हमारा नॉइज़ का सेक्शन कौन सा है। सो नॉइज़ का सेक्शन हमारा यही है, जैसा कि आप देख सकते हो। सो यहाँ से ये करना है आपको सिलेक्ट, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, अगेन बता देता हूँ। यहाँ से इसको इस टाइप से ड्रैग करना है, अपने माउस क्लिक पे, सॉरी अपने माउस पे लेफ्ट क्लिक करना है एंड इस तरीके से ड्रैग करना है। सो ये हो जाएगा आपका सिलेक्ट। Then यहाँ पे आपको आना है इस ऑप्शन पे, क्लीन अप डी नॉइस। सो यहाँ पे इसको करना है आपने क्लिक। सो यहाँ पे आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। सो यहाँ पे सबसे पहले आपको करनी है acquire noise profile. So exactly हमें क्या चीज़ रिमूव करनी है, हमें FL Studio को जो क्लीन अप डी नॉइस का प्लगइन है उसको बताना पड़ेगा। सो ये फ्रीक्वेंसी को हमें जो है, ये चीज़ को हमें डिसेबल करना है, I mean remove करना है। सो यहाँ पे ये हमने सिलेक्ट कर लिया है एंड अब यहाँ से हम करेंगे नॉइस, एक्वायर नॉइस प्रोफाइल पे क्लिक। सो ये नॉइस प्रोफाइल हमारी कैप्चर हो गई है। अब हमें जूम आउट करना है, पूरे को सिलेक्ट करना है। अब हमें कंट्रोल प्लस ए से आप पूरी अपनी जो ट्रैक है उसको सिलेक्ट कर सकते हो। Then उसके बाद अगेन हमें इस पर लेफ्ट क्लिक करना है। Then उसके बाद आप देख सकते हो हमें थोड़ा सा ट्वीक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रीक्वेंसी स्केल, इसको आप नहीं छेड़ोगे सो चलेगा। थ्रेशोल्ड को भी आप डिफ़ॉल्ट रहने दो। अमाउंट यहाँ पे आपको जो है अराउंड फिफ्टी परसेंट मिलेगा, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप फिफ्टी परसेंट से थोड़ा सा नीचे करना। सो यहाँ से थोड़ा सा इसको नीचे करते हैं, अराउंड ये ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया है। सो अब एक बारी प्रीव्यू करते हैं कि क्या हमें रिजल्ट्स मिल रहे हैं। सो प्रीव्यू के बटन पे करेंगे हम क्लिक।
ज़िंदगी ने।
सो, जैसा कि आप सुन सकते हो काफ़ी रिड्यूस हो गया है। एक बारी और भी देख लेते हैं करके। ये 25 परसेंट से ज़्यादा हो गया है, अराउंड 30-35 परसेंट है ये। सुनते हैं।
ज़िंदगी ने।
सो, अब आप सुन सकते हो ज़्यादा क्लीन हो गया है, लेकिन अगर मैं इसको 100 परसेंट कर देता हूँ, सो एक बारी 100 परसेंट करते हैं और प्रीव्यू करते हैं।
ज़िंदगी ने।
सो, अब आप सुन सकते हो जो सांस लेने के वास्ते हल्का सा वहाँ पे जो इस टाइप की थी और हल्का सा एक क्लिक था, जैसे होठ जो हल्के से थे इस टाइप से हुए थे, सो वो पूरी तरीके से रिमूव हो चुकी है। बट आपको इतना ज़्यादा रिमूव नहीं करना है because आगे चल के ये आपके वोकल्स पे काफ़ी ज़्यादा बुरा इफेक्ट कर सकता है। सो यहाँ पे अराउंड मैं इसको 45% के अराउंड रखूँगा, 50 से थोड़ा सा कम। प्रीव्यू कर लेते हैं एक बारी।
ज़िंदगी ने।
अब यहाँ पे वो हल्का सा क्लिक आ रहा है, मैं थोड़ा सा और रिमूव करूँगा इसको, आई I mean mean कि रिमूव नहीं करूँगा, थोड़ा सा कम ऐड करूँगा सो that एक नेचुरल वाली फील आए। जब सिंगर गाना गाता है सो सिंग वैसे तो डिपेंड करता है आप किस टाइप का ट्रैक बना रहे हो। जैसे अरिजीत सिंह जो है उनके काफ़ी ट्रैक्स में उनकी सांस की वॉइस आती है, ब्रीदिंग वॉइस जो है वो आती है। सो इस टाइप से आप करोगे तो ज़्यादा नेचुरल लगता है। सो इसको थोड़ा सा और नेचुरल बनाने के लिए यहाँ से कर देंगे कम, परफेक्ट।
ज़िंदगी ने।
Then उसके बाद हमें यहाँ से कर देना है एक्सेप्ट पे क्लिक। Then उसके बाद यहाँ से मिक्सर को करेंगे क्लोज एंड यहाँ से आप देख सकते हो हमें लास्ट ऑप्शन लेना है ड्रैग कॉपी का, इस पर लेफ्ट क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे प्लेलिस्ट पे कर देंगे ड्रैग एंड ड्रॉप। एडिशन को कर देते हैं क्लोज एंड यहाँ पे ये आ चुका है हमारे पास noise remove किया हुआ वोकल। सो अगर अब मैं यहाँ पे कंपेयर करूँ सो आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा आपको नॉइस दिख रहा है, थोड़ा सा, एंड यहाँ पे आपको ज़्यादा नॉइस नहीं दिख रहा है, मतलब दिख ही नहीं रहा है। ये सिर्फ क्लिक की साउंड है ये, अगर आप थोड़ा सा अगर आपको लग रहा है यहाँ पे। सो यहाँ पे इस टाइप से ये एग्जाम्पल मैंने इसलिए लिया है because इस टाइप का अगर आप ट्रैक लेते हो सो काफ़ी ज़्यादा आपको लगेगा कि करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन करना आपको पड़ेगा। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स भी होंगे जहाँ पे नॉइज़ ज़्यादा होगी, उसको ऑब्वियस सी बात है आप रिमूव कर सकते हो। सो, यहाँ पे एक मैं आपको और वोकल पे दिखा देता हूँ जो कि फ़ोन से रिकॉर्ड हुआ है। सो, ये रहा, ये एट the same time हमने रिकॉर्ड किया था। सो, एक बारी इसको सुनते हैं, वो तो बाद में मैच कर दूंगा मैं। सो, यहाँ से सुनते हैं।
ये तब तक कर रहा है तब तक करो, बाद में बात करेंगे।
सो ये थोड़ा सा पहले का था।
ज़िंदगी ने।
सो, यहाँ पे आप सुन सकते हो काफ़ी ज़्यादा नॉइस है। सो, इसको अगेन हम यहाँ से उसी तरीके से रिमूव करेंगे नॉइस को। यहाँ से करना है क्लिक, लेफ्ट क्लिक, then उसके बाद एडिट सैम्पल। सो ये आ चुका है। मैं स्टार्टिंग का थोड़ा सा ही हटा देता हूँ, ये हमारा जो पीछे का था off the scenes, behind the scenes वो थे। सो इसको मैं कर देता हूँ यहाँ से कट। सो अब एक बारी यहाँ पे सुनते हैं हम। सो आप नॉइस सुन सकते हो। सो यहाँ से मैं नॉइस को करूँगा रिमूव, जूम करेंगे, यहाँ से करेंगे इसको हम लूप। सो अब एक बारी सुनते हैं, ये बेसिकली नॉइस का पोर्शन है। सो, काफ़ी ज़्यादा नॉइस है। सो, यहाँ पे अगेन हमें आना है, यहाँ पे डी नॉइस पे, क्लीन अप डी नॉइस पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे राइट क्लिक भी कर सकते हो सो that ये कैप्चर कर लेगा। फर्स्ट आप अगर राइट क्लिक करोगे सो ये कैप्चर कर लेगा, बट मैं प्रेफर करता हूँ कि आप इसको क्लिक करो, then उसके बाद यहाँ पे विंडो आए, उसके अकॉर्डिंग आप इसको एक्वायर नॉइस प्रोफाइल करो। आप कुछ भी कर सकते हो, वैसे दोनों सेम ही बात है। सो यहाँ से एक्वायर नॉइस नॉइस प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, देन उसके बाद यहाँ से करेंगे zoom out, control plus A, select all, then उसके बाद अगेन डी नॉइस पे करेंगे क्लिक। देन अब यहाँ पे हम सुन के देखेंगे। सो प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं।
जिन
सो काफ़ी अच्छी noise remove यहाँ पे हो गई है, लेकिन एक बारी आपको नीचे और ऊपर करके देखना है, मतलब कि प्लस एंड माइनस करके देखना है कि क्या इफेक्ट आ रहा है। सो एक बारी मैं यहाँ से माइनस करके देखता हूँ, थोड़ा सा अराउंड 25% से भी नीचे है।
जिन
सो, यहाँ पे जब हम मैंने 25% से नीचे करा सो थोड़ा सा नॉइस आ रहा था। दैट मीन्स मुझे 25% से तो ऊपर ही रखना है। सो, यहाँ पे अराउंड मैं 30-35% रख लेता हूँ इतना। देन सुनते हैं।
जिन
सो, आप सुन सकते हो यहाँ पे हल्का सा एक क्लिक आया है जो कि परफेक्ट है, थोड़ा सा नेचुरल लगेगा, नॉइस जो है वो रिमूव हो चुकी है। सो, यहाँ से इतना परफेक्ट है। देन उसके बाद अब हम एक्सेप्ट पे करेंगे क्लिक। सो यहाँ से अगेन अब प्लेलिस्ट पे लेकर आने के लिए drag and drop, left click, then उसके बाद प्लेलिस्ट पे ड्रैग एंड ड्रॉप। सो ये आप देख सकते हो यहाँ पे आपका वोकल आ चुका है। सो इसको थोड़ा सा अगर मैं अरेंज करता हूँ यहाँ पे, सो अब आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी नॉइस है एंड यहाँ पे noise remove हो चुकी है। सो एक बारी यहाँ पे सुनते हैं।
ज़िंदगी ने
सुन सकते हो नॉइस है। एंड अब इसको सुनते हैं।
ज़िंदगी ने।
सो, इस तरीके से आप अपने वोकल्स में से background noise को रिमूव कर सकते हो, चाहे वो वॉइस ओवर हो, चाहे आपने कोई ट्रैक गाया हो। सो, इस तरीके से आप बैकग्राउंड वोकल्स को बैकग्राउंड वोकल्स में से नॉइस को रिमूव कर सकते हो। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, एंड मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।